Everybody, how you doing all? This is Rohit Tanwar and I welcome you all to our YouTube channel. So so, जैसे कि आज आपने वीडियो का टॉपिक देखा होगा, आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है Mutual Funds. आज हम जानेंगे कि Mutual Funds क्या होते हैं, किस लिए यूज़ होते हैं और हमें इनमें इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए। आज हम इस चीज़ के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो आपने कई जगह टीवी पर भी ये लाइन सुनी होगी ना कि mutual funds are subjected to risk, है ना, यानी कि जोखिम भरा काम है। तो वो चीज़ तो अब मेहता साहब पहले बोल कर गए थे, अगर रिस्क है तो इश्क है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। जितना ज़्यादा रिस्क लोगे उतना ज़्यादा रिवॉर्ड भी मिलेगा। तो अब हम इसको सबसे पहले हम अपनी खुद की भाषा में समझते हैं, सादा सरल भाषा में, कोई आराम से समझे समझेंगे। तो म्यूचुअल फंड जो हैं हमारे, वो आप इस तरह से समझो कि आपको मान लो दिल्ली से केदारनाथ जाना है भोले बाबा के पास, ठीक है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपनी खुद की गाड़ी लो और निकल लो। एक तो आपको रास्ता पता है, आपको सारे शॉर्टकट्स पता हैं, दो तीन दोस्त लिए चल दिए जी, आपको ड्राइविंग आती है, मतलब आप में है स्किल्स, तो आप इजीली पहुंच जाओगे। दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने पैसे दे दिए ड्राइवर को, अब वो आपको छोड़ कर आएगा, वो उसकी सरदर्दी भाई, वो कहीं से कैसे भी किसी भी तरह से आपको छोड़ कर आएगा, पर वो छोड़ कर आएगा और वो आपको डेस्टिनेशन तक पहुंचा देगा, ये कंफर्म है। हाँ, तीसरा ऑप्शन ये भी है कि जहाज़ से उड़ जाओ, पर अभी वो कंसिडर मत करो, ये दो तक ही रहने दो, ठीक है। यानी कि आपने ड्राइवर को दे दिए पैसे, मतलब कि आपने ड्राइवर को अपनी सरदर्दी भी दे दी कि भाई आप छोड़ कर आओ हमको, कैसे भी छोड़ कर आओ, हमें नहीं पता, हम ऐसे बैठ के जाएंगे बढ़िया, ठीक है जी। तो ये है। और इसको समझते हैं कि मान लो कि आपने अपने पैसे एक समझदार इंसान को दे दिए जो Stock Market में है काफ़ी टाइम से। अब वो आपके पैसे को तरह तरह की कंपनीज में लगाकर वहाँ से रिटर्न लेगा और जो भी उसको रिटर्न मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा, वो उन मेंबर्स को दे देगा जिन जिन्होंने म्यूचुअल फंड में अपने पैसे डाले हुए हैं। ये हो गया अपनी मोटी मोटी भाषा में, सादा सरल में, ठीक है। अब चलो इसके टेक्निकलिटी में चलते हैं जो इसका है। तो जी mutual funds collects money people like you and me, हम आप जैसों से वो पैसे करता है म्यूचुअल फंड। मान लो कि 500 लोग हैं, 500 लोगों का एक पूल है और उन्होंने पैसे लगा दिए Mutual Funds में। अब अप टू जितनी उनकी रेंज है, 100, 200, 1000, 2000, लाख, 2 लाख, करोड़, 2 करोड़, जितनी उनकी रेंज है भाई, सभी अपनी रेंज के हिसाब से पैसे लगाएंगे। अब एक एक्स अमाउंट में पैसा इकट्ठा हो गया। अब जो समझदार आदमी की बात कर रहा था ना मैं, वो फंड मैनेजर है, ठीक है जी। सारा पैसा इकट्ठा होकर अब फंड फंड मैनेजर के पास चला गया। अब वो अपनी एनालिसिस से, अब वो तो उसी फील्ड का बंदा है, वो तो जानता है ना Stock Market को, काफ़ी टाइम से उसने टाइम दिया है, उसमें स्किल्स हैं, यानी कि वो ड्राइवर हो गया।
फंड मैनेजर ड्राइवर भी हो गया, तो अब वो आराम से पैसे लगा सकता है। अब वो तरह तरह की कंपनीज में पैसे लगाएगा, दस दस तरह की कंपनीज में पैसे लगा देगा। बाई चांस को अगर एक डूबती है तो दूसरी से उसको अच्छे खासे रिटर्न मिल जाएंगे। कभी भी याद रखना इस चीज़ को, कभी भी अपने सारे पैसे एक जगह मत डाल देना, वरना ठोक कर नुकसान खा जाओगे। बाई चांस को अगर वो डूब गई तो, तो पैसे डूब गए सारी, अगर वो उठती है तो बहुत अच्छा प्रॉफिट भी देगी, नो डाउट। पर वही है कि हम अपने जो पोर्टफोलियो है हमको उसको डाइवर्सिफाई करना है, अलग-अलग कंपनीज में हम उसको अलग-अलग डाइवर्सिफाई कर देंगे, ताकि कोई कंपनी डूबती भी है तो उसके अपोजिट में जौन सी कंपनी अच्छा रिटर्न देगी उस डूबे हुए पैसे को हम वहाँ से रिकवर कर सकते हैं, और अगर वो और अच्छी चली गई तो हमारे को अच्छा खासा प्रॉफिट भी देगी। तो और इसको समझते हैं, जैसे Mutual funds हैं, और इससे ऐसे समझो कि आपने अंबानी साहब की कंपनी में पैसे डाल दिए ठोक के। अब ये समझो कि पैसा आपके लिए काम कर रहा है। अब अंबानी साहब की जो कंपनी है, अब अंबानी साहब आपके लिए काम कर रहे हैं, ऐसे समझ लो एक तरह से, क्योंकि अब वो, वो काम करवाएंगे मतलब लोगों से, वो तो खैर क्या ही करेंगे, वो अब लोगों से काम करवाएंगे, भाई तुम अच्छा काम करो ताकि हमारी कंपनी और ग्रो हो और इसका जो शेयर प्राइस है और इंक्रीज हो अकॉर्डिंग टू टाइम। अब जो फंड मैनेजर है ना, वो अपने पैसे को कहाँ से बढ़ाता है, वो कई कई जगह से बढ़ाता है। जैसे कि वो इन्वेस्टमेंट में डालकर पैसा बढ़ाएगा, वो डिविडेंड से पैसा कमाएगा, वो इंटरेस्ट से पैसा कमाएगा। अब जो वो ये सब चीज़ें पैसे कमा कमा कर हम आप लोगों को दे रहा है, तो भाई वो समाज सेवा करने तो बैठा नहीं है वहाँ, है ना। वो अपना भी तो कुछ रखेगा ना, जो उसका थोड़ा बहुत कमीशन होगा वो खुद भी कुछ रखेगा, ऐसे थोड़ी वो फ्री में सब सबकी सेवा कर देगा, ऐसा नहीं होता। तो वो वन से थ्री परसेंट तक कमीशन चार्ज करता है, जिसको हम कहते हैं एक्सपेंस रेशो। एक से तीन परसेंट के बीच में वो जो भी जो पाँच सौ लोगों ने जो टोटल अमाउंट एक्स अमाउंट इकट्ठा कर दिया ना, उस अमाउंट का एक से तीन परसेंट वो खुद रखेगा, बाकी का सारा पैसा हम आप लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, जितने जितने हमने उसमें परसेंट में पैसा लगा रखा है, डाल रखा है, ठीक है। ये होता है हमारा Mutual funds. अब हम आते हैं इसके Types पर। तो जी इसकी पहले काफ़ी सारे Types होते थे, मतलब कभी कुछ कभी कुछ, कभी कोई सी कंपनी लेकर आ रही है जी हमारे यहाँ इन्वेस्ट करो हम इतना रिटर्न देंगे, कभी कोई आ जाती है इसमें करो जी इसमें ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। सेबी की सटक गई, उसने टोटल पांच कैटेगरीज में बांट दिया कि आ जाओ जी आ जाओ इधर आ जाओ, सिर्फ इन कैटेगरीज में होना चाहिए और कोई कैटेगरीज में नहीं होना चाहिए हमारे Mutual funds. तो जो पहले कैटेगरी का जो नाम है वो है equity mutual funds. Equity mutual funds में ये है कि अगर हम इसमें पैसे डालते हैं तो हमारा पैसा सीधा डायरेक्ट Stock Market में लगता है। Stock Market में पैसा लग गया तो वो हाई रिस्क है और हाई रिवॉर्डिंग भी है। जितना मतलब ये सबसे ज़्यादा हाई रिस्क और हाई रिवॉर्डिंग का गेम चलता है इसमें, जितना प्रॉफिट है उतना लॉस भी है, पर तरीके से करो तो प्रॉफिट अच्छा खासा मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि लॉस लॉस होते हैं, वो अच्छे से करेंगे तो हमको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाता है इनों में। सेकंड है जी हमारा डेप्ट म्यूचुअल फंड।
डेप्ट म्यूचुअल फंड जो है ये आता है हमारा गवर्नमेंट बॉन्ड्स में, ट्रेजरी बिल्स में, मतलब ये गवर्नमेंट से रिलेटेड कंपनीज होती हैं तो इनके डूबने के चांसेस कम हो जाते हैं क्योंकि गवर्नमेंट का बैक सपोर्ट होता है इनके पीछे ना। तो इनमें जो रिस्क रिवॉर्ड है वो लो है, इनमें लो ही रिस्क है और लो ही रिवॉर्ड है, ठीक है। तो जिनको टेंशन होती है कि भाई मेरे को पैसा नहीं डुबाना, थोड़ा बहुत में मैं खुश हो जाऊंगा, वो अपने पैसे इधर इन्वेस्ट कर सकता है। थर्ड आता है जी हाइब्रिड Mutual Funds. अब जो बीच के लोग होते हैं ना, भाई हम तो ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड नहीं मेंटेन कर सकते और हमें कम भी नहीं चाहिए, तो ये आ जाता है, ये बीच में होता है। मतलब कि हमारे जो इसमें पैसे लगते हैं ना हाइब्रिड म्यूचुअल फंड में, आधे पैसे तो हमारे Stock Market में लगते हैं, आधे पैसे हमारे, अ, इसमें गवर्नमेंट बॉन्ड्स, ट्रेजरी बिल्स इसमें लग जाते हैं। तो मतलब ये मीडियम रिस्क है और मीडियम रिवॉर्ड है, ठीक है जी। चौथा आता है हमारा solution oriented mutual funds. Solution जैसे नाम से पता लग रहा है भाई, सॉल्यूशन किसी चीज़ का है, तो ये उनके लिए है। जैसे कि अब हमारी शादी होगी, हमारे कल को बाल बच्चे होंगे, उनका एजुकेशन का भी खर्चा होगा, शादी का भी खर्चा होगा, चाइल्ड मैरिज नहीं, जब वो बड़े हो जाएंगे उसका कह रहा हूँ, ठीक है। तो हम बच्चों के लिए हम सेव करते चल रहे हैं कि भाई पाँच सौ रुपये डाल दिया, हज़ार रुपये जो भी हम डालेंगे उतना, कि भाई हम दो दो हज़ार रुपये हर महीने सेव करते चलेंगे ताकि दस साल बीस साल के बाद वो हमको काफ़ी ठीक अच्छा रिटर्न दे देता है। तो जब भी हमारे को ज़रूरत पड़ेगी कि शादी के लिए ज़रूरत पड़ेगी तो शादी के लिए लगा दो, स्टडी के लिए ज़रूरत पड़ेगी तो स्टडी में लगा दो। ये होता है solution oriented mutual funds. Last आता है हमारा other mutual funds. Other mutual funds में हमारे आ जाते हैं ये निफ्टी फिफ्टी हो गया, सेंसेक्स हो गया, ये हमको करीबन करीबन दस बारह परसेंट, बारह से पंद्रह तक भी दे देते हैं साल भर में रिटर्न, इनका अच्छा खासा रिटर्न है। निफ्टी फिफ्टी वही मैंने बता रखा है कई बार कि, अ, वो टॉप की पचास कंपनीज में, टॉप की पचास कंपनीज को इकट्ठी करके, इंडिया की टॉप की पचास कंपनी इकट्ठी करके वो एक निफ्टी फिफ्टी बना देता है। और सेंसेक्स वो है कि टॉप थर्टी कंपनीज को इकट्ठी करके वो सेंसेक्स बना देता है। और हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट हम इजीली एस आई पीज़ के थ्रू कर सकते हैं, यानी कि Systemetic Investment Plan. हर महीने एक अमाउंट फिक्स हो जाएगा आपका, वो आप डालते रहो डालते रहो डालते रहो, साल भर साल भर चलता रहेगा। लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, कंपाउंडिंग को ताकत दिखाने दो, ऐसा नहीं है कि बीच में निकाल लिया। एस आई पीज़ के थ्रू हम इसमें ईजिली इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो यही है टोटल म्यूचुअल फंड का काम अभी तक तो। So this is all for today, all done. Hope you guys like it. अच्छे लगे तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो। Thank you so much. अब तो मैं एक भी लिया यार, प्यार दिखाओ बहुत सारा, बहुत सारा।